नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं मीनाक्षी। शो है Baat Bharat Ki. भारत में आजकल लगातार धार्मिक स्थलों की बात हो रही है। धार्मिक स्थलों में किसी और धर्म के धार्मिक स्थल को ढूंढा जा रहा है और जबकि सरकारें जो हैं वो इस चीज़ को कहती हैं कि हम एक धर्मनिरपेक्ष देश हैं, पर हमें प्रैक्टिस में ये चीज़ बहुत ज़्यादा नहीं नज़र आ रही है। हालांकि लगातार दावे इधर उधर से आ रहे हैं कि फ़लाँ मस्जिद के नीचे मंदिर है, फ़लाँ दरगाह के नीचे मंदिर है, और ऐसे दावे अदालतों में पहुंच रहे हैं, अदालतें सर्वे करवा रही हैं। पिछले दिनों हमने देखा एक ऐसे ही सर्वे में कई हिंसा हुई और फिर कई जानें भी गईं। ये जो पूरा फ़लसफ़ा है कि हम किसी और धर्म की जगह पर अपने धर्म का कोई पूजन स्थल ढूंढें, इसे लेकर एक कानून है जो उन्नीस सौ इक्यानवे में आया था, जिसे कहते हैं उपासना स्थल अधिनियम। इस कानून में क्या कहा गया है, क्या इस तरह से ये सिलसिला हमेशा चलता रहेगा, इस बारे में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं The Wire के फाउंडिंग एडिटर सिद्धार्थ वरदराजन और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता एमआर शमशाद। आप दोनों का ही स्वागत है।
शुक्रिया।
सर, सबसे पहले मैं आपसे ही पूछूंगी, जब हम कहते हैं कि उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे देश में लागू है, तो फिर जब इस तरह के दावे, जैसा हमने Sambhal के मामले में देखा, जैसा हमने Ajmer के मामले में देखा, जब ये सामने आते हैं तो किसी भी अदालत तक जब ये पहुंचते हैं तो क्यों अदालत का पहला जो रिएक्शन होता है वो ये नहीं होता कि भाई फ़लाँ एक अधिनियम आया था और हम उसके हिसाब से चलेंगे जिसमें कहा गया था कि जो प्रकृति उस जगह की, जो जो जिस धर्म का वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को था, हम उसे भी आज मेंटेन करेंगे। तो अदालतें ये क्यों नहीं कर रही हैं जिससे इस तरीके के दावों को और ऐसी घटनाओं को और बल मिल रहा है?
देखिए, अ, 1947 में जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ उसके बाद से कुछ इस तरह की आवाज़ें उठी और वो जब बाबरी मस्जिद का इशू चल रहा था तो उसके बैकग्राउंड में बहुत सारी आवाज़ें इस तरह की उठ रही थी। तो ये सवाल आया और फिर एक लार्जर कंसेंसस बना कि इस मामले को क्लोज किया जाए ताकि एक मुल्क का एक माहौल जो है वो एक डेमोक्रेटिक बन जाए, एक शांतिपूर्वक बन जाए। और उस बैकग्राउंड में ये कहा गया कि जो पुराने एंशिएंट और स्टेल क्लेम्स हैं कि किसी मज़हब में आप जाकर किसी दूसरे मज़हब की, की, की जगह को ढूंढेंगे तो उसको क्लोज किया जाए। ये बैकग्राउंड था और उस बैकग्राउंड में 1991 अगस्त में आ, ये बिल पुटअप हुआ था और उस पर काफ़ी डिबेट हुई। फिर उसके बाद वो सितंबर में शायद वो वो पास हुआ और उसमें ये बात समझी गई थी कि इस एक्ट को पास हो जाने के बाद आ, कोई ऐसा Places of Worship जो होगा उसको कन्वर्ट नहीं करेंगे एक एक नेचर से दूसरे नेचर में। फिर उसमें ये कहा गया कि एक एक डिक्लेरेशन दिया गया सेक्शन फोर में, ये कहा गया कि फिफ्टींथ अगस्त 1947 को जो जिस पोजीशन में था उस पोजीशन में रखा जाएगा। और रखना सिर्फ इस तरह नहीं था कि कागज पर लिख दिया गया, ये एक एश्योरेंस था टू द नेशन कि उसमें पूरा सिस्टम, उसमें सिस्टम में government, parliament, executive, larger civil society including judiciary, सबकी एक जिम्मेदारी तय की गई कि साहब आप इसके नेचर को वही रखेंगे जो 1947 में था। और यहाँ तक कि ये कहा गया कि अगर कोई इस तरह का मुकदमा पेंडिंग है तो वो अबेट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद अगर इसको कोई वायलेट करेगा तो उसमें सज़ा होगी। तो इस स्कीम के साथ वो कानून बनाया गया था और ये समझा गया था कि इस कानून के बाद ये मामला ख़त्म हो जाएगा। अयोध्या जाहिर है उस वक्त कोर्ट में था तो इसलिए उस वक्त उसको एक्सेप्शन में रखा गया, उस पर लागू नहीं हुआ। तो जब अयोध्या का मसला फाइनली सुप्रीम कोर्ट में 2019 में डिसाइड हुआ तो उसमें भी उसके बारे में कहा गया कि इस एक्ट की कितनी अहमियत है और इसको किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट में, बेसिक फीचर के बैकग्राउंड में कॉन्स्टिट्यूशन के उस तरह से देखा जाए तो उस जजमेंट के बाद भी ऐसा लगा कि शायद इसकी अहमियत को सिस्टम समझता है। लेकिन अभी जो हो रहा है पिछले तीन चार साल से, वो ऐसा लगता है कि कि वो सिर्फ कागजी बात थी और उसको ओ, ओ, सिर्फ ऐसा कि लॉ में पढ़ाना है, किसी स्टूडेंट को पढ़ाना है या या उसके लिए किताबें लिखने के लिए कानून बना दिया गया, कुछ ऐसा लग रहा है ऑन द ग्राउंड. तो मेरे हिसाब से ये तो बिल्कुल ही गलत हो रहा है, जो कानून की जो सैंक्टिटी हो रही है उस उस सैंक्टिटी को पूरी तरह से वायलेट किया जा रहा है।
जी, यानी कानून की जो शुचिता है उसको, उसका उल्लंघन हो रहा है। शमशाद साहब ने जिक्र किया 2019 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जो बाबरी मस्जिद अयोध्या में राम जन्मभूमि को लेकर दिया गया था। इस वक्त जब लगातार देखा जा रहा है कि किसी ना किसी मंदिर या मस्जिद को लेकर इस तरीके के दावे आ रहे हैं, बहुत सारा क्रिटिसिज्म जो है उसका एक हिस्सा जो पूर्व सीजेआई हैं DY Chandrachud, उनके हिस्से आ रहा है कि उन्होंने एक लूप होल खुला छोड़ा जहां पर उन उनको इल्ज़ाम दिया जा रहा है कि उन्होंने तमाम तरीके के जो सर्वे हैं इनको जगह दी। आप इस बारे में क्या सोचते हैं?
सबसे पहले तो 2019 की जो जजमेंट है अयोध्या मामले में, आ, उसमें किसी जज का हस्ताक्षर नहीं है, लेकिन जिस तरह से चंद्रचूड़ साहब का बयान हाल ही में आया उससे साफ जाहिर है कि ये खुद उन्होंने लिखा है। बहरहाल पांच के पांच जजेस ने उसमें उस जजमेंट को एक तरह से उसको ओन किया है, सहमति से वो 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 जजमेंट पास हुआ और उस जजमेंट में अयोध्या के हवाले से जो चीज़ें लिखी गई हैं उस पर अलग से हम डिबेट कर सकते हैं, लेकिन बहुत स्पष्ट शब्दों में लिखा गया है Places of Worship act कानून के हवाले से कि भाई ये एक बहुत अहम कानून है हिंदुस्तान के लिए, और अगर हिंदुस्तान तरक्की करना चाहता है, कम्युनल हार्मनी रखना चाहता है, तो इस कानून को मद्देनज़र रखते हुए हमको आगे बढ़ना पड़ेगा।
जी, सहमति से सभी किया है। जी।
अब उस जजमेंट के <laughs> एक दो साल बाद ही जब Gyanvapi का मामला सुप्रीम कोर्ट पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से फिर हाई कोर्ट तक और फिर सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, तो उस लॉजिक के तहत चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ या कोई भी जो है खंडपीठ के मेंबरान कोई भी हो सकते हैं, लेकिन उनको 1991 कानून के तहत, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट अयोध्या फैसले के तहत साफ कह देना चाहिए था कि भाई ये Places of Worship act को इस तरह से दोबारा नहीं खोला जा सकता। ये अलग बात है कि Places of Worship act के खिलाफ एक अलग कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज है। अगर आपको इतनी जो है इत, इतनी रुचि है उस इशू पे कि भाई इस पे दोबारा फैसला किया जाए, तो आप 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 उस पे उस पे आप हियरिंग करें। लेकिन जब तक ये कानून लागू है, जब तक आप सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं जो उस कानून की अहमियत को दोहराते हैं, तो जो फैसला चंद्रचूड़ खंडपीठ ने दिया कि भाई चलिए हम Places of Worship इसके आ, मतलब ये जो जगह है Gyanvapi, इसकी शनाख्त या या इसकी जो पहचान है या इसकी या जिस तरह से इबादत किया जा रहा है, इस पे चलिए कानून उस पर रोक लगाता है, इस पे उस पर चेंज नहीं हो, नहीं आ सकता, लेकिन सर्वे में क्या हर्ज है, हम ये पता करें कि भाई ये दरअसल में जगह है क्या। लेकिन ये एक इनोसेंट सवाल थोड़ी है, मतलब कि आ, सर्वे की जो मांग लोग कर रहे हैं वो सिर्फ एक एकेडमिक रिसर्च के लिए थोड़ी कर रहे हैं। सर्वे की मांग इसलिए की जा रही है क्योंकि प्लेसेस ऑफ उस Gyanvapi के कैरेक्टर को बदलने की कोशिश की जा रही है।
जी, यही मेरा अगला सवाल है आपसे। Gyanvapi मामले में जो लोकल कोर्ट ने कहा वो भी यही था, और कहीं ना कहीं हम इसे कह सकते हैं क्या कोई लूप होल है Places of Worship act में कि अदालतें कहती हैं कि हम ये नहीं कह रहे कि इसका कैरेक्टर बदला जाए, हम तो ये कह रहे हैं कि एक सर्वे किया जाए जिससे पता चले कि कैरेक्टर क्या है। पर एक लंबे अरसे से अगर कोई भी मस्जिद या मंदिर जहाँ पर कोई एक धर्म विशेष पूजा कर रहा है, तो क्या इतने सालों की अवधि के बाद उसका रिलीजियस कैरेक्टर डिसाइड करना क्या कोई ऐसी बात लगती है जो कोई सेन कोई मांग है, कोई एक समझदारी भरी मांग है? ऐसे में अदालतों का ये रवैया ख़ासतौर पे ये कहते हुए कि हम एक धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक देश हैं, क्या कहता है?
देखिए, नाइन्टी वन में ये एक्ट आया था और 96 या 97 में इसके मुतालिक एक सूट फाइल हो गया था वाराणसी कोर्ट में। वाराणसी कोर्ट की उस अदालत ने कहा कि साहब इस पर ये ये एक्ट लागू नहीं होता।
वो डिस्ट्रिक्ट जज के पास गया, उन्होंने उसको कंफर्म किया, वो हाई कोर्ट में पहुंचा और हाई कोर्ट में ये मामला पेंडिंग था। बाद में हाई कोर्ट ने उस ऑर्डर को स्टे भी किया था और उस, उसकी अलग कार्रवाई हुई थी। ये जो बाद का 2021 के बाद ये सीरीज शुरू हुआ है, ये अपने आप में ये एक नई सीरीज है कि एक मामले में फेल कर गए, दूसरी फाइल कर दो, दूसरा जज आया, दूसरे जज ने उसको देखा, अच्छा वो वहां लेकुना रह गया था, उसको फिल कर दिया, वो आगे बढ़ गया, फिर तीसरा आया, फिर चौथा आया। तो ये अपने आप में एक जो प्रोसेस शुरू किया गया वो अपने आप में भी एक बहुत क्वेश्चनेबल है। उस पर भी किसी ना किसी स्टेज पे अदालतों को देखना पड़ेगा कि ये क्या तरीका हो रहा है। जैसे अब बाबरी मस्जिद में भी हुआ था कि 49 में सूट फाइल हुआ, केस फाइल हुआ, फिर उसके बाद ये कोई 30, 35, 40 साल तक चलता रहा और फिर 89 में जब सारे डिफेंस आ गए, सारे मामलात निकल के आ गए कि किसका केस क्या है और किसका डिफेंस क्या है, तो 89 में डीटी की तरफ से एक केस फाइल होता है वो सारे लेकुना को भरने के लिए। तो इस तरह से ये प्रोसेस यहाँ भी चला है। और 2021, 2022 में जो मामलात आए हैं इसमें, तो उसमें भी कुछ ऐसे हुआ। अब अब वहां पर हाई कोर्ट ने ये लॉजिक दिया कि साहब ऐसा है कि इसमें, इस एक्ट में ये तो कहा गया कि नेचर चेंज नहीं करेंगे, कैरेक्टर चेंज नहीं करेंगे, लेकिन ये रिलीजियस कैरेक्टर क्या होता है वो डिफाइन नहीं है एक्ट में। ये मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ये कहने का बेसिस क्या है। फिर ये कहा गया कि साहब ये एक्ट लागू नहीं होता। अब सवाल ये आता है किसी बिल्डिंग का कैरेक्टर उसके यूज से होता है या उसको किसने बनाया, किस पर्पस के लिए बनाया गया, उसमें आज क्या हो रहा है, उसकी बुनियाद पर उसका कैरेक्टर तय हो रहा है। अगर ये एक्ट बनाया गया और 1947 में ये कहा गया कि साहब इसको आप जो वहां चल रहा है, जो यूज हो रहा है उसका, जो रिलीजियस ऑफरिंग्स हो रही हैं वही बरकरार रहेंगी, तो रिलीजियस कैरेक्टर अगर 91 एक्ट में डिफाइंड है या नहीं है उसका कोई मतलब नहीं बन जाता, रह जाता। जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आया तो सुप्रीम कोर्ट ने किसी ऑर्डर में ये कहा कि साहब इसको हम सर्वे तो करा ही सकते हैं। अब सर्वे, सही कहा सिद्धार्थ ने कि सर्वे का पर्पस क्या है। पर्पस अगर ये है कि वहां अगर नमाज हो रही थी और वो नमाज नहीं होनी चाहिए तो you are violating the act. अच्छा, सर्वे का पर्पस जाहिर है जो अभी इन्होंने कहा कि वो एकेडमिक तो है नहीं, सर्वे का पर्पस तो यही है कि एक एविडेंस क्रिएट किया जाए, एक एक वैसे कागजात क्रिएट किए जाएं जिसकी कुछ लेजिटिमेसी हो।
जी, जैसे Gyanvapi में हमने देखा भी है कि वहां पर उन्होंने तमाम तरीके के दावे किए हैं।
और उस यस और और उसमें कैसे हुआ है बेसिकली, मुझे आई बिलीव कि ये सिर्फ कोर्ट के इंटरवेंशन से हुआ है कि कोर्ट ने ये अपॉर्चुनिटी दी है लिटिगेटिंग पार्टीज को कि इसमें एविडेंस क्रिएट करें, तो एक तरह से जुडिशियल प्रोसेस इसका कोलेबोरेटर बन गया।
कोर्ट को ये अपॉर्चुनिटी इस तरह से नहीं देनी, आ, मैं समझता हूँ कि नहीं होनी चाहिए कि आप पूरा एक कमीशन बना दें, एएसआई बना दें और फिर उनको सारी अपॉर्चुनिटी दें कि आप इस पर जितना भी एविडेंस इकट्ठा करना है इकट्ठा करिए और फिर वो बुनियाद बन जाए फ्यूचर लिटिगेशन का। फिर ये बात तो तो ये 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 प्रोसेस अपने आप में इस पर आ, मुझे लगता है कि ये ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि इसमें इंस्टीट्यूशंस कैसे नोइंगली और अननोइंगली इसके पार्टी बन जाते हैं और फिर वो वो किसी ना किसी को सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं।
मैं एएसआई की भूमिका पर बाद में आऊँगी। सिद्धार्थ, आप क्या सोचते हैं जिस तरह से अदालतें, ख़ास तौर पे स्थानीय अदालतें जिस तरीके की भूमिका निभा रही हैं इस तरीके के मामलों में, जैसे Sambhal में हमने देखा कि आदेश आता है और चार लोग पहुंच जाते हैं सर्वे के लिए, हमने Ajmer में देखा कि अभी आदेश आया है, या इससे पहले हमने जो मध्य प्रदेश में धार का है वहाँ पर भी एएसआई का सर्वे जारी है, कुतुब मीनार को लेकर भी इस तरीके के दावे थे, मथुरा में भी इसी तरीके के दावे हुए, वाराणसी में भी इसी तरीके। तो जो स्थानीय अदालतों की सबसे पहले भूमिका आ रही है, जो मेरा पहला सवाल था वहीं हम लौट के आ पाएंगे कि क्यों अदालतें, आप अदालतों को किस तरह से देख रहे हैं कि जहां उन्हें इंसाफ करना है वो इस तरीके के कानून के होते हुए भी क्यों इस तरीके से इनेबलर बन जा रही हैं?
मीनाक्षी जी, जब इशारा unfortunately chief justice of India देते हैं कि आप एक एस्टैब्लिश्ड कानून की धज्जियां उड़ा सकते हैं और कोई आप पे कॉन्सिक्वेंस नहीं आएगा, तो जाहिर है कि all the way down the line जो है जुडिशरी उसको ग्रीन लाइट की तरह देखेगा। अब शमशाद साहब ज़्यादा बेहतर जानते होंगे, कानून में एक कॉन्सेप्ट है मतलब ये स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस, कि कोई क्राइम हुआ है या कोई क्लेम है उसकी एक उसकी एक मियाद होती है। मतलब 200 साल के बाद आप कहीं पे चले जाएं और कहें कि भाई ये मेरी ज़मीन है, आ, मतलब क्लेम अगर आपने प्रेस करना है, मतलब ये फ़र्ज़ करें कि ये कानून नहीं है, Places of Worship act नहीं होता, तो मतलब you can't simply out of the blue एक आप एक क्लेम उठा ले, जिस तरह से Sambhal में अब उठाया गया है कि भाई आ, हमने सुना है कि 500 साल पहले कल्कि जी का मंदिर था और उसको जो है वो तोड़ के बाबर ने ये फलाना किया ढिमकाना किया। मतलब ये तो आ, आ, किसी भी लीगल सिस्टम में <laughs> इसको नाजायज़ ठहराया जाएगा। और जाहिर है कि जो पोलिटिसाइजेशन ऑफ लॉ, बल्कि हाल ही में एक शायद टाइम्स ऑफ India अखबार में मैंने कम से कम उनके वेब एडिशन में देखा है, बहुत मज़ेदार कार्टून था। और मैं मैं इस पहलू को इसलिए ला रहा हूँ क्योंकि इसके पीछे जो सियासी खेल है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। दो औरतें बात कर रही हैं और कह रही कि भाई इतनी महंगाई हो रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, देश में फलाना क्राइम वगैरह हो रहा है, और जॉब्स क्रिएट नहीं हो रहे हैं। तो एक महिला दूसरी महिला से कहती है हाँ आ, मेरे शौहर मेरे हस्बैंड को भी इस काम पे लगाया गया है इस, इस सोल्यूशन निकालने के लिए। तो द अदर लेडी सेज कि क्या आपके शौहर आपके हस्बैंड इकोनॉमिस्ट हैं? तो उन्होंने कहा जी नहीं वो आर्कियोलॉजिस्ट हैं। मतलब कि आर्कियोलॉजी हिस्ट्री इन तमाम चीज़ों के ज़रिए आप झगड़े तैयार कर रहे हैं और आप कोशिश कर रहे हैं कि इन झगड़ों से जो है लोगों को फंसाया जाए उलझाया जाए ताकि जो बुनियादी मसाइल हैं इस पर कोई बात ना करे इस पर Politics ना बने। और मुझे लगता है कि ये एक कोइंसिडेंस नहीं है कि Gyanvapi उठा जब उठा मथुरा उठा जब उठा अब जो है Sambhal out of the blue जो है वो इतना बड़ा कांड बना दिया अब अब Ajmer Shareef तक भी ये लोग पहुँचे तो मतलब जब हम लोग स्कूल में होते थे मैं मैं सेवेंटीज के दशक की बात कर रहा हूँ उन दिनों पी एन ओक नाम का एक क्वैक हिस्टोरियन होता था जो छोटे रिसाले छोटे ये किताबें निकाल पैम्फलेट्स निकालते थे जहाँ पे ताजमहल इज़ इज़ शिवलिंग ताज तेजोमालय और अजीब व गरीब क्लेम्स और हम लोग हँसते थे कि यार ये भी <laughs> और जो हँसी और मजाक का जो एक टॉपिक था उन दिनों वो अब देखिए स्टेट पार्क किस तरह से उस चीज़ को सैंक्टिफाई कर रहा है। तो दो साल पहले किसी ताजमहल को लेकर मुकदमे को खारिज किया गया लेकिन मुझे डर है कि इसी तरह से अगर बातें चलती गई तो दस साल के बाद कोई हिंदू फ्रंट या कोई ऐसा हिंदू सेना कहीं किसी छोटे कस्बे के अदालत में जाके अपना केस दर्ज कर ले और पता चला कि जनाब जज साहब ने कहा कि ताजमहल का भी सर्वे हो जाना चाहिए। तो ये आ, मतलब Politics को देखते हुए अनफॉर्चुनेटली हमारी लोअर जुडिशरी अपनी काम कर रही है अपना काम कर रहा है और ये एक आ, मतलब हायर जुडिशरी इसको रोक नहीं रहा है और पॉलिटिकल जो एस्टेब्लिशमेंट है इसका पूरा फ़ायदा उठा रहा है बल्कि मैं कहूँगा कि इसको इंकरेज कर रहा है।
जी, हम आते हैं एएसआई की भूमिका पर। जब कुतुब मीनार में पूजा करने के लिए लोग पहुँचे थे अदालत में, तो एएसआई ने अपना पक्ष रखते हुए कहा था कि आप उसे वो उसके खिलाफ था कि जिस तरीके की पूजा की, और उसने जो एएसआई का archaeological ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958 है, उसका हवाला देते हुए कहा था कि जब एएसआई ने इसे संरक्षित या प्रोटेक्टेड कर लिया है तो इसका जो भी कैरेक्टर है वो फ्रोज़न हो गया है। पर जब हम देखते हैं संभल का मामला, संभल में भी बताया जा रहा है कि जो मस्जिद है वो एएसआई द्वारा प्रोटेक्टेड साइट है। तो यही सेम जब हम सर्वे के आदेश देते हैं या एएसआई अपने से जाकर ये चीज़ें जब मॉन्यूमेंट्स जिस भी तरह के आते हैं तब वो, और ख़ासकर जब सर्वे की बात आती है, जैसे हमने जो धार का कमाल मौला मस्जिद परिसर है जिसे भोजशाला कहा जा रहा है, जिसका भी सर्वे चल रहा है, क्या वो प्रोटेक्टेड था? या जो भी मॉन्यूमेंट जो प्रोटेक्टेड हैं एएसआई वहाँ पर सिर्फ कुतुब के केस में उन्होंने इस तरह से कहा था। एएसआई की जो भूमिका हो गई है वो किस तरह से बहुत मददगार की हो गई है, ख़ासतौर पे ऐसे मामलों में जहाँ उसके प्रोटेक्टेड जो मॉन्यूमेंट्स हैं उन पर सवाल उठता है।
ठीक है, सबसे पहली बात यह है कि एएसआई का जो एक्ट है 91 का, उसमें हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स को कंजर्व करने के लिए बेसिकली वो वो एक एक्ट है जो स्कीम है, पूरा स्कीम है उस एक्ट का। उसका मतलब ये था fifty eight fifty eight nineteen fifty eight का।
फिफ्टी एट का नहीं, नाइनटीन फिफ्टी एट, not हाँ जी,
और उसमें ये था कि साहब अगर आपने उसको नोटिफाई कर दिया है तो नोटिफाई करने के बाद आप उसके रिलीजियस जो भी उस बिल्डिंग का कैरेक्टर है या, या उस प्रेमिसेस का कैरेक्टर है उसके इनकंसिस्टेंट कुछ काम नहीं करेंगे। अच्छा, एक तो ये बात हो गई। एएसआई ने अब तक इस ड्यूटी को किस हद तक निभाया है उस पर भी एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी बात ये आती है कि ठीक है, उस पर उसको उसको नोटिफाई कर दिया, उसको उसको अपने अंडर में ले लिया, लिमिटेड तरीके से पूजा करने दी या नमाज पढ़ने दिया या जो भी है उस वो वो चलता रहा। अगर कोई थर्ड पार्टी वहां आया तो रोकना उसकी जिम्मेदारी है, सिस्टम की जिम्मेदारी है। अब इन लोगों को शायद ये बात समझ में आई कि नॉर्मल तरीके से हम नहीं कर सकते। इस स्टेज पर जो लॉ जानने वाले हैं उनको दिक्कत होती है कि साहब आप नहीं कर सकते, तो ये अदालत का रास्ता आ गया, क्योंकि वहां पर लेजिटिमेसी कोर्ट के ऑर्डर से मिल गई। और वो लेजिटिमेसी कोर्ट के ऑर्डर से कैसे मिली? जब मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट ने फाइव जजेस ने अगर ये कह दिया कि इस कानून की ये अहमियत है और ये कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट को बरकरार रखेगा, कम्युनल हार्मनी को, उसी सुप्रीम कोर्ट के सामने जब आया तो उन्होंने ग्रीन सिग्नल दे दिया कि आप ये कर सकते हैं। तो वहां से लेजिटिमेसी मिली लोअर कोर्ट्स को। उन्होंने समझा कि अब तो हम आजाद हो गए, अब तो हम कुछ भी कर सकते हैं, और नहीं करेंगे तो जो लूजिंग पार्टी है वो कोर्ट जाएगी और फिर वो कहा जाएगा कि साहब आपने सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में परमिट कर दिया तो दूसरे मामले में क्यों नहीं परमिट कर रहे हैं। तो ये जो पूरा का पूरा सिस्टम बनाया गया है, जो जो एक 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 तरीका बनाया, एसओपी बनाया गया है, वो अपने आप में बहुत ही आ, मुझे लगता है कि बहुत ही सीरियस इशू है।
वो जो मिसाल कायम हो गई है ऊपर से,
अब जब कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया तो फिर ऐसा ही कहेगा कि साहब कोर्ट ने ऑर्डर किया है तो कोर्ट जैसे कहेगा हम करेंगे, हमें तो ये करना पड़ेगा।
हमें तो करना ही पड़ेगा जी, हमें तो करना पड़ेगा।
कोर्ट ने कितनी बार कंटेस्ट किया कि sorry this is against statute, we will not do it.
बल्कि एएसआई का हक बनता है कि वो फौरी तौर पे फौरी तौर पे हाई कोर्ट पे चला जाए।
वो कहे
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
कहे कि साहब आपने ये आपने ये गलत ऑर्डर पास किया है, लेकिन वो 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 नहीं कर रहा because because कहीं ना कहीं
सिर्फ ऐसा कुतुब मीनार के मामले में मिलता है जहां सख्ती से आकर एएसआई कह रहा है कि नहीं, यहाँ हम किसी भी तरह की पूजा की अनुमति नहीं देंगे।
उसकी उसकी वजह एक दूसरी हो सकती है। उसकी वजह क्योंकि वो बहुत बड़ा रिलीजियस टूरिज्म का सेंटर है, और दूसरा मामला यह है कि वहां पर मुस्लिम्स का जो जो पांच वक्त की नमाज होती है वो नहीं होती है वहां पर, तो वो शायद कमर्शियल रीजन रहा हो या फिर वो ये रहा हो कि साहब हम पूरी दुनिया के लोग यहाँ आते हैं तो कहीं ना कहीं स्टैंड लेके वो न्यूट्रल दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। वो मैं समझता हूँ कि वो पूरा फसाड है।
किस मस्जिद के मामले में उन्होंने ये कहा कि साहब आप ये नहीं कर सकते, ये गलत ऑर्डर है, ये एएसआई में ये नोटिफाइड है, ये उनको कहना चाहिए। उल्टा वो ये कहते हैं कि साहब हम ये तो कर देंगे साहब। तो, तो ये बिल्कुल मौजूद है।
वो फौरन से पेशतर वहाँ मौजूद हैं, जी। जब जब ऐसी बहस शुरू होती है तो लगातार इस्तांबुल की हाया सोफाया का सोफिया का जिक्र आता है कि भाई वो कैसे पहले एक कैथेड्रल था, एक चर्च थी, फिर उसको म्यूज़ियम बनाया गया और आखिरकार फिर से 2020 में जो तत्कालीन टर्की की सरकार थी उसने फिर उसे मस्जिद का दर्जा दे दिया। तो भारत के परिप्रेक्ष्य में जब हम इसे देखते हैं तो क्या ये कहीं ये जो पूरा तर्क है या कुतर्क या जो भी हम इसे कह लें, क्या ये स्टैंड करता हुआ पाते हैं आप?
देखिए, हर मुल्क का अपना एक लीगल सिस्टम है, अपनी हिस्ट्री है, और इस्तांबुल जैसा ऐतिहासिक शहर जहाँ पे इतना अप एंड डाउन हुआ है, तो उसमें बहुत सारे ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं जहाँ पे पहले एक रिलीजन ने उसको स्थापित किया, फिर वो तब्दील किसी चीज़ में हो गए, और वही जगह आपको हिंदुस्तान में मिलती हैं। मतलब कितने सारे बौद्ध स्थल हैं जो हिंदू स्थल हो गए, और आप अमेरिका या कनाडा जाइए तो पुराने आपको गिरजाघर मिलेंगे जो जहाँ पे कोई जाता नहीं है, और उनको जो है इंडियन जो हिंदू हैं या सिख हैं उन्होंने ख़रीद के उसको, या वहाँ कुछ मुसलमानों ने भी कभी ख़रीद के उसको मस्जिद या गिरजाघर या गुरुद्वारा या मंदिर बना दिया। तो ये सब होता रहता है हर मुल्क में, आ, उनकी अपनी सिस्टम है। आ, मैं समझता हूँ as a as a journalist, as as somebody who likes to visit historical places, मुझे मुझे ख़राब लगा if you ask me personally कि भाई एक आया सोफिया जहाँ पे बहुत भारी तादाद में बड़े पैमाने पे टूरिस्ट सारी दुनिया से जाते हैं, अब जो है कुछ घंटों के लिए जब नमाज वहाँ पे अदा की जाती है तो नॉन मुस्लिम्स को रोका जाता है, जो मैं समझता हूँ या पूरी तरीके से अंदर नहीं तरह से अंदर नहीं जा सकते। मैं समझता हूँ कि ये गलत बात है, तुर्की को ये सब नहीं करना चाहिए था। आ, आ, माना भी कि उन्होंने अपने कानून के तहत किया, मैंने इसको बारीकी से स्टडी नहीं किया, लेकिन even if let's assume they did it legally, ये गलत है। और मैं समझता हूँ कि ऐसा मिसाल हिंदुस्तान में हम कतई इसको इसको कायम ना करें, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस अलग है, हमारी हमारी हिस्ट्री अलग है, यहाँ पे जो पॉपुलेशन कॉम्पोजिशन है वो अलग है। इस्तांबुल में क्रिश्चियंस की आबादी पता नहीं कितनी ज़्यादा है, और वैसे भी वो it had become a museum, वहाँ पे क्रिश्चियन इबादत भी नहीं हो रहा था। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि एक जगह जहाँ पे नमाज अदा की जा रही है, जैसे Gyanvapi है, वहाँ पे अब लोग रोक लगाना चाहते हैं। और आपने बहुत सही फरमाया कि भाई रिलीजियस कैरेक्टर Gyanvapi का, अच्छा हिंदुस्तान में बहुत सारी ऐसी जगह हैं, मतलब बहुत सारी नहीं लेकिन आपको मिलेंगी जगह जहाँ पे जैसे कुछ दरगाहें हैं, कुछ ऐसी जगह हैं जो हिंदू और मुस्लिम दोनों उसको मानते हैं। एक कोने पे जो है वो हिंदू किस्म की इबादत होती है, दूसरे कोने पे जो है मुसलमान अपना करता है। तो ये रिलीजियस कैरेक्टर है उस जगह की। तो ये मतलब इस इसमें हम चेंज क्यों लाना चाहते हैं? मतलब ये हिंदुस्तान की जो विविधता है उसमें
यही मेरा अगला सवाल है कि हम परसों संविधान दिवस मना रहे थे, तो संविधान दिवस में लगातार जो हम पीछे से सुन रहे थे कि संविधान की जो प्रस्तावना है, उद्देशिका है, उसमें धर्मनिरपेक्षता शब्द महत्वपूर्ण है और इस बात पे लगातार जोर दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने भी एक याचिका खारिज की थी। तो जो शब्द है धर्मनिरपेक्षता, सेकुलरिज्म, इसको अब इतना ख़राब क्यों समझा जाने लग गया? और इस तरीके के माहौल में जहाँ लगातार ये होगा, तो ये जिस जिस संविधान की हम कस्में खा रहे हैं या जो सरकार संविधान की शपथ ले रही है, वो इस तरह की घटनाओं को क्यों अलाउ कर रही है?
देखिए, ये शब्द इसलिए एक टर्म ऑफ अब्यूज बन गया है क्योंकि हिंदुस्तान के कॉन्टेक्स्ट में धर्मनिरपेक्षता का मतलब है कि जो जो सब, जो स्टेट है वो पक्षपातपूर्ण पक्षपात रवैया नहीं अपनाएगा। हिंदुस्तान में मुख्तलिफ मज़हब के लोग हैं और उनके रिलीजियस जो मतलब state will not favour one religion over the other. और सत्ता में ऐसे लोग आ गए जो जो उन, उनकी उनकी नज़र में हिंदुस्तान एक हिंदू मुल्क है कि हिं, कि हिंदू का सबसे पहला क्लेम है India पे, जो हमारे हिस्ट्री और कल्चर के खिलाफ जाता है ये ऐसा सोच। तो ऐसे लोग अगर सत्ता में आ गए तो जाहिर है कि वो सेकुलरिज्म के खिलाफ अपना बयान करेंगे और उनके एक्टिविटीज़ भी ऐसे होंगे। लेकिन सवाल जो जिससे आपने शुरू किया, भाई कोर्ट में ये सवाल, मतलब कोर्ट क्यों इन चीज़ों को इंकरेज कर रहा है? कौन है ये वकील जो बार बार सफलता, एक सफल तरीके से कोर्ट में जाके दस्तक डाल के उनकी बात मानी जाती है? इस पे शायद अगर आप थोड़ा सा रोशनी डाल पाए।
ये देखिए, इसमें जो आपने कही कि पॉलिटिकल सर्किल में क्या होता है, किस तरह से सेकुलरिज्म को दूसरे डायरेक्शन में ले जाया जा रहा है, मुझे तो अब कंसर्न होने लगा है। सी इसमें जो 1991 एक्ट है उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है और उसमें ग्राउंड क्या है? ग्राउंड ये है कि मस्जिद जो है मुसलमानों के लिए नमाज पढ़ने के लिए एसेंशियल नहीं है। एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस का एक कॉन्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट ने निकाला था 1954 में, आई थिंक शिरूर मठ केस में, तो वो एसेंशियल नहीं है। ये कैसे पता चला कि एसेंशियल नहीं है? जब बाबरी मस्जिद का 94 में इस्माइल फारूकी केस चल रहा था तो मैंने मिस्टर ज़फ़रयाब जिलानी साहब से पूछा, उसमें एक पैराग्राफ है और उसमें उस वक्त जो चीफ जस्टिस साहब थे उन्होंने वो मेजॉरिटी जजमेंट लिखी, उसमें लिखा कि मस्जिद is not essential for offering नमाज। तो मैंने उनसे पूछा कि ये क्यों लिखा गया ये? तो उन्होंने कहा कि ये बात नहीं है, बिकॉज जब वो मस्जिद, जब वो बहस चल रही थी कोर्ट में तो उस वक्त मस्जिद गिरा दी जा चुकी थी, डिमोलिश कर दी जा चुकी थी 1992 में। और जब वो गिरा दी गई, मुस्लिम्स ने जब अपना क्लेम असर्ट किया कि वो मस्जिद है, तो अपोजिट साइड ने कहा कि नहीं साहब, अब मस्जिद नहीं है, वो तो ओपन लैंड है।
तो मुस्लिम साइड ने ये कहा कि साहब ओपन लैंड होगी वो, हमें नमाज पढ़ने के लिए स्ट्रक्चर मैंडेटरी नहीं है, हम उसको मस्जिद मानते हैं तो वो ओपन लैंड में भी नमाज पढ़ सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट ये लिखी गई बाद में आई कि साहब चूंकि मुसलमानों के लिए मस्जिद एसेंशियल नहीं है तो इसलिए ये ये बहुत ज़रूरी नहीं है मजहब का हिस्सा। इस इशू को एक पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन दाखिल किया, उसमें कहा है चूंकि मस्जिद एसेंशियल नहीं है तो तो इसलिए जो है Places of Worship act का क्या मतलब रह गया, इसको ख़त्म हो जाना चाहिए। अब देखिए इसका कॉन्सिक्वेंस क्या है कि अगर आप इस तरह की जजमेंट्स में इस तरह की बात लिख देंगे तो ये ये जजमेंट अपने आप में सेकुलरिज्म के खिलाफ हो गया। सबसे पहली बात कि एसेंशियल मस्जिद है कि नहीं है, उसको प्रोबेबली कोर्ट भी अगर डिसाइड करेगा, डॉक्टर धवन ने इस पर पूरी बहस की थी कि कोर्ट अगर एसेंशियल प्रैक्टिस को डिफाइन करेगा तो वो पूरा डिस्कशन होगा रिलीजियस टेक्स्ट से निकाल के, वो कोई डिस्कशन नहीं हुआ वहां पर। और एक पैरा में ये कह दिया गया कि मस्जिद उसका आज मिसयूज हो रहा है ये कहते हुए कि Places of Worship. मैं ये कहना चाह रहा हूं कि देखिए इवन अदालतों के कुछ फैसले हैं उसमें ये नजर आता है कि वो जजमेंट न्यूट्रल नहीं है, क्योंकि एक झटके में एक एक रिलीजन का जो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैसेट है, जो प्रॉफिट के ज़माने से मस्जिद को एसेंशियल माना गया है, कोर्ट ने कह दिया नहीं है और उसको डिफेंस बनाकर आज मस्जिदों पे अटैक किया जाएगा। तो इस तरह के फैसले आए। ये जो रिलीजियस कन्वर्जन का पूरा कानून है वो 1968 और 78 में वो मध्य प्रदेश से आया था, इंटरफेथ मैरिज का, उसको सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया
पर ये मसला जो ख़ास तौर पर जब हम उपासना स्थल का देख रहे हैं, लगातार ऐसे दावे बौद्ध धर्म के मानने वालों द्वारा किए जाते हैं कि जो हिंदू मंदिर हैं वो पहले बौद्ध मंदिर रहे थे, तो ये केवल हिंदू मुस्लिम पे नहीं रुकेगा, ये केवल हिंदू सिख पे नहीं रुकेगा, मतलब ये सिलसिला जारी रहेगा। और हम कब तक ऐतिहासिक गलतियों को सुधारने के नाम पे, दिस सो कॉल्ड सुधारा जा रहा है ऐतिहासिक गलतियों को, कब तक हम भविष्य की को देखने की बजाय पीछे देखते रहेंगे? कहीं ये जस्टिफाइड लगता है क्या?
मतलब मुझे लगता है कि इस दिशा में अगर देश हमारा जाएगा तो लड़ाई झगड़ा के अलावा मुझे और कुछ नहीं नजर आता।
ये कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि सांप्रदायिकता को हवा दी जा रही है।
कंप्लीटली रूल ऑफ लॉ को ये ब्रेक कर देगा।
वही वही। और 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 सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि भाई जो लोग सत्ता में हैं वो क्यों चाहते हैं कि देश लड़ाई झगड़े की ओर जाए? उनके मन में क्या है, उनका इरादा क्या है, वो क्यों ध्रुवीकरण चाहते हैं समाज में?
जो सत्तारूढ़ पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, 2021 में जो उस वक्त एक सलेमपुर लोकसभा सीट है उत्तर प्रदेश में, वहाँ के एक सांसद थे रविंद्र कुशवाहा, उन्होंने उस टाइम पर शायद शाही ईदगाह और मथुरा वाला जो मसला है वो उभरा था और तब उन्होंने कहा था कि आ, सरकार जो है उस वक्त की जो तत्कालीन सरकार थी एनडीए की, वो जो है वो इस कानून को, उपासना स्थल कानून को वापस ले सकती है। अब सरकार में जो है, अब चुनाव के बाद में स्थिति बदली है, पर क्या आप लोग कहीं ये गुंजाइश देखते हैं कि उपासना स्थल कानून जो है, क्या संसद की तरफ से इसमें कोई तब्दीली की जाएगी या कोई संशोधन लाया जाएगा जो कि उनको फेवर करे, उनके मकसद को, उनके इरादों को फेवर करे?
देखिए, मोदी साहब के पास सपोर्ट तो है, लेकिन इस चुनाव के बाद क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की अपनी मेजॉरिटी नहीं है, तो क्या नीतीश कुमार और क्या तेलुगु देशम पार्टी एक ऐसे दिशा में जाने के लिए तैयार होंगे, ये जानते हुए भी कि देश भर में अमन, चैन और शांति का जो माहौल है ये ख़त्म हो जाएगा हमेशा के लिए। आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि नीतीश कुमार जी और चंद्रबाबू नायडू जी उस दिशा में नहीं जाना चाहेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी बेशक इस कानून में तब्दीली या एक चेंज लाना चाहते होंगे, लेकिन उनके पास नंबर नहीं है और इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि ये इस रास्ते, इस दिशा में नहीं जा पाएंगे।
मुझे ऐसा लगता है कि देखिए ये इससे ख़राब तो ऑलरेडी हो चुका है। वो कानून वापस अगर हो जाता है, ज़ाहिर है वो, वो, वो किसी भी पार्लियामेंट का अपना प्रेरोगेटिव है, वो अगर उनके पास मेजॉरिटी अगर जो इकट्ठा कर लेते हैं तो वो ये हो पॉसिबल है, लेकिन उससे ख़राब तो अभी हो रहा है। इसलिए हो रहा है कि उस कानून के रहते हुए वो सब हो रहा है जो उस कानून के नहीं रहते हुए हो सकता था, और उसमें लेजिटिमेसी जुडिशरी के थ्रू आ रहा है, तो फिर तो रहना ना रहना अभी उसका कोई मतलब नहीं रह गया।
जी, सारा वायलेट हो रहा है। जी।
कानून का मतलब ये होता है कि आप उसको स्ट्रिक्टली इन्फोर्स करें। वो तो पूरा सिस्टम उसके खिलाफ चल रहा है, कानून के खिलाफ चल रहा है, तो उसका बहुत ज़्यादा मतलब नहीं रह गया आज के वक्त में, अनटिल अनलेस के सुप्रीम कोर्ट उसको रिव्यू करके उसको ठीक करे कि साहब ये ये गलत हुआ है और ये आगे से ऐसा नहीं होगा।
एक आखिरी सवाल सिद्धार्थ मेरा आपसे है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दक्षिण एशिया और जो जो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, इनका एक इतिहास, साझा इतिहास रहा है। बहुत सारे हिंदू मस्जिद, हिंदू मंदिर जो हैं वो पाकिस्तान में भी हैं और बहुत सारे मंदिर बांग्लादेश में भी हैं। जिस तरह की हरकतें यहाँ हो रही हैं, जिस तरह हम देख रहे हैं लगातार क्लेम्स होते हैं, अगर किसी पड़ोसी देश में भी ऐसा होता है कि वहाँ जो अल्पसंख्यक समुदाय जो कि ख़ास तौर पे हिंदू होंगे, वहाँ अगर ऐसा होता है तो जो भारतीयों का एक वर्ग है, जैसा हम बांग्लादेश में जब हिंसा शुरू हुई इस साल तो हमने देखा, या कुछ दिनों से जो वहाँ उथल पुथल चल रही है उसको लेकर देखा, तो क्या वो इस तरीके का रिटेलिएशन चलता रहेगा यहाँ पर?
देखिए, हिंदुस्तान में अगर अल्पसंख्यक को निशाना बनाया जाएगा, जो बनाया जा रहा है, तो अवश्य जो है, जो पड़ोसी मुल्कों में जो अल्पसंख्यक हैं वो ख़तरे में डाले जाते हैं। 92 में भी हमने देखा, जब बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया, भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार और इन लोगों के बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से जब तोड़ा गया तो पाकिस्तान में हिंदू मंदिरों पे हमला हुआ। लेकिन ये अफसोस की बात है कि जिन मंदिरों पे हमला हुआ, बहुत सारे मंदिरों की दोबारा तामीर, वो दोबारा उनको बनाया गया, जबकि यहाँ जो है मामला कुछ कुछ एक अलग दिशा में चला गया। जो मैं, मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के हिस्ट्री, कल्चर, इसका एक इंसल्ट है कि यहाँ पे एक धार्मिक स्थल को वैंडलाइज, मतलब हम हमारे आंखों के सामने वो वैंडलाइज हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में ये माना भी कि 92 में जो हुआ ये एक घोर अपराध था, नेशनल शेम वो लफ्ज इस्तेमाल किया, लेकिन जिन्होंने नेशनल शेम को अंजाम दिया, आपने अपने फैसले में वो जमीन उन्हीं को दे दी।
नेशनल शेम।
तो इससे बड़ा जो है मुझे लगता है कि एक कॉन्ट्रडिक्शन क्या हो सकता है। लेकिन चलिए वो हो गया, लेकिन अभी आने वाले दिनों में जिस तरह से कोर्ट ने ज़मीन तैयार कर लिया है नए डिस्प्यूट्स के लिए, और मेरा मानना है कि Ajmer Shareef का जो अभी जो नोटिस इशू किया गया, ये एक वार्निंग बेल की तरह हम सबको लेना चाहिए कि अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे एक एक फेमस, एक मशहूर जगह Ajmer Shareef, जिसको विजिट करने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं, उसको अगर इस मतलब अब उस पर एक आप सवालिया एक निशान आप खड़ा कर रहे हैं, तो हिंदुस्तान के लिए बहुत ये डेंजरस सिचुएशन पैदा किया गया।
पाकिस्तान का आपने जिक्र किया, वहाँ पर एक गुरुद्वारा है, वो आज भी उसका नाम है मस्जिद शहीदगंज। वो एक ज़माने में मस्जिद हुआ करती थी और उसकी भी हिस्ट्री कुछ उसी तरह है जो इस्तांबुल के बारे में जिक्र किया, लेकिन आज वो गुरुद्वारा है। वहाँ की अदालत ने इंश्योर किया कि गुरुद्वारा रहे और आज है वो, एक ज़माने में मस्जिद हुआ करती।
हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर भी उपासना स्थल कानून का पालन हो और ऊपरी अदालतें, जो स्थानीय अदालतें जिस तरीके की अपील्स को एक्सेप्ट कर ले रही हैं, ऊपरी अदालतें उसमें ऐसा फैसला दे जो कि सांप्रदायिक ना हो और जो कि अमन को बनाए रखे। आप दोनों हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत थैंक यू.
नमस्कार।